Brought to you by Tecno Spark 20 series smartphones.
नमस्कार, Bihar Tak देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ अनिकेत कुमार। देखिए, इस बार के लोकसभा चुनाव जो है वो काफी इंटरेस्टिंग होने वाले हैं। कई अलग अलग सीटों पर राजद ने अपने कैंडिडेट्स के नामों की घोषणा कर दी, सिंबल भी दे दिया है। एनडीए की तरफ से सीट बंटवारा हुआ, लेकिन अभी तक सिंबल नहीं बांटा गया है। हालांकि चर्चा है कि आज से कल में सिंबल जो है वो भी बांट दिए जाएंगे। लेकिन इन सब के बीच चर्चा है मुंगेर लोकसभा सीट, जहां से ललन सिंह सांसद हैं। आ, कुछ दिनों पहले तक चर्चाएं ये भी खूब उठती थी कि ललन सिंह जो है वो लालू प्रसाद यादव, तेजस्वी यादव के करीबी हैं। हालांकि अब तो खैर वो एनडीए का हिस्सा है, क्योंकि नीतीश कुमार ने पाला बदल लिया है, वो एनडीए के साथ में है। लेकिन लालू प्रसाद यादव ने ललन सिंह को हराने के लिए अशोक महतो की पत्नी को उम्मीदवार बनाया है, अनीता को। जी हाँ, अशोक महतो जिनके ऊपर Khakee the Bihar chapter web series बन गई और आ, उनके नाम पे कई आपराधिक मामले जो हैं वो दर्ज हैं और आ, एक जमाने में वो एक बहुत बड़े गैंगस्टर कहे जाते थे अशोक महतो। अब हम अरुण पांडे सर से बातचीत करेंगे कि मुंगेर की लड़ाई अशोक महतो की पत्नी अनीता देवी और ललन सिंह है, लेकिन कह सकते हैं कि लड़ाई अशोक महतो और ललन सिंह के बीच में ही होने वाली है। तो आखिर कौन किस पे भारी पड़ेगा और अशोक महतो को लालू प्रसाद यादव ने क्यों उम्मीदवार बनाया?
देखिए, ये कौन किस पर भारी पड़ेगा ये तो जनता के समर्थन पर ना होगा। अभी ये आकलन करना और ये फोरकास्ट करना उचित नहीं होगा। ये बात सही है कि जदयू के अध्यक्ष रहे ललन सिंह, एक स्थापित नाम है, पुराना चेहरा है, बिहार में मंत्री रहे हैं और अभी हाल तक ही जदयू के अध्यक्ष थे। नीतीश कुमार के विश्वस्त सहयोगियों में एक गिने जाते हैं। और वो पिछली बार जो राष्ट्रीय परिषद की बैठक हुई उसमें उनसे कहा तो ये गया कि चुनाव लड़ना है, इसलिए उन्होंने खुद इस्तीफा दिया, ऑफर किया और उसके बाद उनका इस्तीफा न सिर्फ स्वीकार हुआ, खुद नीतीश कुमार ने संगठन की बागडोर संभाल ली। जब हटे थे तो मुंगेर की सीट बीजेपी के लिए बड़ी हॉट सीट बनी थी। आपको याद होगा लोकसभा में जिस ढंग से एक दिन जब चर्चा हो रही थी तो उसमें ललन सिंह अमित शाह के भाषण के दौरान ही भीड़ गए थे, बड़ी टोका टुकी हुई थी, बड़ा आक्रोशित दिखे थे ललन सिंह और मालूम पड़ता था कि जैसे अमित शाह से सीधे आमना सामना हो गया था उस चर्चा के दौरान। अमित शाह आए भी बिहार और जो अभियान यहाँ दस सीटें सीटों की पहचान की थी बीजेपी ने, में मुंगेर सीट भी थी। लक्ष्य था कि भाई हम यहाँ कमज़ोर हैं, इसको जीतना है।
जीतना है।
और लखीसराय में बड़ी सभा हुई थी और ये लक्ष्य था कि ये सीट अब आ गई इसी पाले में ललन सिंह। तो अब जब इस पाले में आ गए तो लालू प्रसाद ने अब वो घेरने के लिए कोई कोर कसर नहीं छोड़ी। आपने अशोक महतो की चर्चा की, उनकी काबिलियत, उनके सामर्थ्य की आपने चर्चा की कि क्या उनकी छवि है, कितने बड़े राजनीतिक पुरुष हैं कि और क्या हैं। अब अभी लालू प्रसाद से संपर्क किया तो लालू प्रसाद ने कहा कि भाई टिकट तो तुम्हें नहीं देंगे, तुम शादी कर लो, अब तुम्हारी पत्नी को टिकट दो। शादी भी कर ली।
यहीं बख्तियारपुर के पास जगदम्बा स्थान है, वहाँ शादी की और शादी सफल हो गई, टिकट मिल गया।
और शादी सफल भी हो गई, टिकट के लिए किया, टिकट मिल गया।
अनीता देवी उनकी धर्मपत्नी है, वो अभी उम्मीदवार होंगी।
हम्म।
देखिए, जो मुंगेर कंस्टिट्यूएंसी की बनावट है उसके हिसाब से एक और जहाँ भूमिहार डोमिनेटेड इलाका करता है तो पिछड़ों की भी आबादी वहाँ वैसे ही है। नीतीश कुमार कभी मुंगेर के सांसद हुआ करते हैं, अभी परिसीमन में थोड़ा उसका बदला है।
हम्म।
पहले तो मोकामा और तक, मोकामा, बाढ़, बख्तियारपुर, फतुहा, ये सब विधानसभा क्षेत्र और नालंदा के भी क्षेत्र हुआ करते थे।
हम्म।
बाढ़ कभी कंस्टिट्यूएंसी थी और मुंगेर में अभी बाढ़ और मोकामा जो है पटना ज़िले का, वो मुंगेर कंस्टिट्यूएंसी में है। तो मोकामा को लोग मानते हैं कि भूमिहार बहुल्य है, बाढ़ को मानते हैं राजपूत बहुल्य है। अब उसके बाद आगे उधर आइए, एक लखीसराय क्षेत्र है, सुजगढ़ा क्षेत्र है और जमालपुर, तो ये जो क्षेत्र है तो पिछड़ों का भी अच्छी खासी आबादी वहाँ है। और वहाँ सच पूछिए, एक और जहाँ lalan singh कैंडिडेट होंगे तो दूसरी तरफ वहाँ एक कहीं ना कहीं अगड़ों पिछड़ों की लड़ाई भरसक नीतीश कुमार, नीतीश lalan singh को घेरने के लिए भरसक यही राजनीति करेंगे। अशोक महतो की पत्नी को उतारने का और तात्पर्य क्या हो सकता है?
हम्म।
अब lalan singh एक चर्चित परिचित नाम और उसके खिलाफ एक बिल्कुल अभी नवोदित जिसको कहिए राजनीति में लाकर आपने टिकट दे दिया। पिछली बार भी लालू प्रसाद ने यही प्रयोग किया था
हम्म।
और वो एक पत्रकारिता की पृष्ठभूमि वाले अभी तो साथ थे, अब फिर उन्होंने छोड़ दिया, अब उनको प्रगति मेहता को उम्मीदवार बना दिया था। तो जो वोट बैंक है उसके हिसाब से कंटेस्ट हुआ था, लेकिन अच्छी मार्जिन से उस समय तो नरेंद्र मोदी का नाम चेहरा भी था तो वो कामयाबी मिली थी।
लहर था। हम्म।
लेकिन इस बार निश्चित रूप से लड़ाई फाइट होगी।
फाइट होगी,
अब वो कौन किस पर भारी पड़ेगा, जो मैंने प्रारंभ से आपने कहा कि अभी जनता तय करेगी, लेकिन दिलचस्प होगा और बिहार के लिए वो एक हॉट सीट होगी।
जनता तय करेगी, लड़ाई दमदार।
अब उस अगड़े पिछड़े की लड़ाई में जो कुछ है, थोड़ी इन, एंटी इनकम्बेंसी फैक्टर भी थी, तो वो सब थोड़ा गौन होगा।
हम्म।
वो हमको लगता है कि अशोक महतो की पत्नी को, भले अशोक ही महतो है वहाँ, तो जो लोग अभी lalan singh से उनके स्वजाति में भी कुछ जिनकी शिकवा शिकायत होगी, अब उनके लिए चारा क्या है?
हम्म।
lalan singh को वो हार पार करके वोट देंगे। एक ही स्थिति बनती मुझे ये दिख रही है। तो वहाँ अशोक महतो के चुनावी जंग में आने का परोक्ष रूप से चुनावी जंग में अशोक महतो ही लड़ रहा है और लालू प्रसाद का तो अपना जनाधार एम बाई।
मतलब इस बार फाइट एकदम तगड़ा होने वाला है वहां।
हाँ, वहाँ का ये बिहार की एक मुंगेर अब इस बार निश्चित रूप से हॉट सीट हो जाएगी कि एक तरफ एक बाहुबली की पत्नी लड़ रही है, वही बाहुबली से मुकाबला है। और lalan singh भी खुद नहीं बाहुबली हैं, लेकिन बाहुबलियों के धनी माने जाते हैं वो भी।
कच्चे खिलाड़ी नहीं है,
उनके भी बाहुबलियों की, उनके भी स्टोरेज में बहुत सारे बाहुबली हो, हाँ, हाँ रखा है।
तर्कस में तीर उन्होंने भी बहुत रखा है,
इसलिए वो मुकाबला फिर अब वो जोड़ तोड़ के भी माहिर हैं। अब नीतीश कुमार के तो एक रणनीतिकार ही न रहे हैं अभी तक, तो इसलिए मुझे लगता है कि मुंगेर की सीट में इस बार का जो मुकाबला बड़ा दिलचस्प होगा।
लड़ाई तगड़ा होने वाली है।
और वो आप तो अभी कौन भारी पड़ेगा वो अब देखिए।
चलिए, तो मुंगेर की लड़ाई बहुत ही दिलचस्प होने वाली है क्योंकि यहाँ lalan singh वर्सेस अशोक महतो होने वाला है। और साफ तौर पे आपने सुना कि किस तरीके से लालू प्रसाद यादव ने अशोक महतो की पत्नी को वहां से टिकट देकर के अगड़ा पिछड़ा की लड़ाई जो है वो दमदार बनाने की कोशिश की है। हालांकि अरुण पांडे सर ने कहा कि कौन किस पर भारी पड़ेगा ये जब बहुत, अ, चुनाव खत्म होने के बाद ही पता चलेगा, जब रिजल्ट सामने आएगा तो पता चलेगा कि कौन किस पे भारी हुआ है। लेकिन लड़ाई बहुत दिलचस्प होने वाली है। मुंगेर इस बार बिहार की हॉट सीट में से एक सीट होने वाला है। अनिकेत कुमार, bihar tak, पटना।